शरीर में कितनी होती है पानी के आशकता जाने अपने वजन के अनुसार नवशकार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल प्रद्भाव वीडियोस में आज इस नई वीडियो में हम आपको शरीर में किसको कितना पानी चाहिए यह वह अपने बजन के अनुसार जान सकता है इस बारे में हम आपको विस्तार से समझाएंगे और बताएंगे तो कहीं जाएगा नहीं वीडियो के अंतक हमारे साथ जरूर बनिया है जैसा कि आप सभी को पता है मनुष्य का सरीर 70% भाग जल में है ऐसे में पानी की कमी होना नहीं उसके सारेरिक इस्तिती बलके उसके मांसिक इस्तिती को भी बिगार सकता है कई बार तो पानी की कमी आपको चिर्चिडा गुसैल भी बना देती है आपके अंदर जो भी विशाक्त उत्पन होता है या यू कहें हम दिन भड जो भी गलस अलग भी खाना खाते हैं उसको साफ करने के लिए पानी होता है बेहल जरूरी फिर हो चाहे यूरीन के माध्यम से हो या फिर आपके सरीर के डिक्टॉक्स को किसी अन्यविदी से निकानने का माध्यम पानी है आपके लिए पेहल जरूरी ऐसे में आज हम आपको बताएंगे कि क्या आप कम पानी पीते हैं यदि कम पानी पी देते हैं तो आज ही समझ ले कि आपके शरीर को है कितनी पानी की आशक्ता यदि आपका शरीर का बजन 45-50 किलो तक है तो आपको कम से कम एक दिन में 2 लिटर पानी पीने की ज़रूरत है यदि आप 2 लिटर पानी नहीं पी पाते हैं तो देड़ से कम तो पानी पीए ही ना ऐसा करना ना केवल आपकी इस्किन के लिए आपके होटो के लिए बलकि आपके शरीर के लिए है बेहत खातक यदि आपका वजन 50-60 किलो ग्राम तक है तो आपको अपने पानी की मातरा को बढ़ा कर धाई लीटर तक कर देना चाहिए ऐसा करने से या आपके शरीर को ना केवल स्वस्त रखता है बलकि आपके वजन को भी घटाता है जी हाँ यदि आप निश्रल तरीके से अपने वजन को घटाना चाहते हैं तो पानी है सबसे स्रिष्ट माध्यम जिन लोगों का वजन बहुत अधिक हो गया है या उनका वजन साथ से पैसर तक पहुँच गया है उन्हें कम से कम ठाइल लीजर से अधिक पानी पीना चाहिए या आप ये कहें 2.7 या 2.9 लीजर पानी उन्हें एक दिन में जरूर पीना चाहिए ऐसा करने के लिए आप या तो अपने बोतल की माप ले ले या फिर निर्धारित कर ले आपको दिन के किस भाग में अधिक पानी पीना है या किस भाग में कम पानी पीना है वैसे हो सके तो आप स्वाम तक अधिक से अधिक पानी पीने क्योंकि सोने के भाद या सोने से पहले अधिक पानी पीने से आपके शरीर बोर दिकते भी हो सकती है बात करें यदि हम 75 से 85 किलो तक के वजन के लोगों की इन्हें कम से कम 3 से सवा 3 लीटर तक पानी पिलना चालते इनके शरीर में हुई पानी की कमी इनके वजन को और बढ़ा देगी इनका मेटाबॉलिस में सोलो हो जाएगा साथी ब्लट प्रेशर कोलेस्टरॉल जैसी समस्याएं भी बढ़ जाएंगी बहुत से लोग ऐसे हैं जो पानी को नजरन दाज करते हैं वो पानी पीने से कत्राते हैं ऐसा करने से बैठे बैठे उनके सरीर में विशेले पदार्थ बनने लगते हैं एसिड बनने लगता है जो कि उन्हें न चाहते वे भी कई बिमारियों का शिकार बना देता है यदि आपका वजन नब्बे तक हो गया है या आपके शरीर में फैट बहुत बढ़ता जा रहा है तो आप आज से ही पानी पीना सुरू कर देगी ऐसे में आपको कम से कम तीन से सा करता है नब्बे से अधिक वजन वाले जो सौ किलो तक बढ़ गए हैं उन्हें चार लीटर पानी तो एक दिन में जरूर बीना चाहिए उनके लिए अधिक से अधिक पानी पीना ना केवल उन्हें गलत सलत खाने से रोखता है बलकि इनकी भूप पर भी कंट्रोल करता है ऐ ऐसे में वहां अनाच का सेवन कम करेंगे और शायद उनका बढ़ा हुआ वजन इस तरीके से भी कंट्रोल हो जाए यदि आपका वजन सौ किलो से अधिक है तो आपको सावित चार लीटर पानी पीने की आशकता है अनिता आपका शरीर कभी वी इस वजन के उस दर्स से मुक चीजों का समय से निर्धारण करना बहुत जरूरी है ऐसे में पानी का निर्धारण भी आपके लिए बहुत अवश्यक है जल जितना अधित पियेंगे आप उतने अधित स्वस्त बने रहेंगे तो दोस्तों अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई हो इसे लाइक करे शेयर करें हमारे चैनल को सस्क्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग